Rajasthan में भी लगातार कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या में इजाफा देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि Rajasthan में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या चार हजार तीन सौ चौरानवे हो गई है। Rajasthan में आज सुबह से छियासठ नए कोरोना के पॉजिटिव मरीज सामने आए। Udaipur में 20, नागौर में 16, Jaipur में 13, जोधपुर में 7 कोरोना के पीड़ित, सीकर में 3, Ajmer और जालौर में दो दो, Kota, Alwar और करौली में एक एक कोरोना पॉजिटिव कोरोना पॉजिटिव मिला, जबकि Jaipur में आगरा के दो माह के कोरोना के संक्रमित बच्चे की यहां पर मौत भी हो गई। Rajasthan में अभी तक 122 लोगों की संक्रमण के चलते मौत हो गई है और अभी तक प्रदेश में सबसे अधिक कोरोना पॉजिटिव राजधानी Jaipur में पाए गए। Jaipur में कोरोना पॉजिटिव की संख्या बढ़कर 1355 हो गई है। जोधपुर में ये संख्या 926 है, Kota में ये संख्या 270, Ajmer में दो सौ सैंतीस, टोंक की बात करें तो एक सौ चौवालीस, नागौर में 155 ये संख्या फिलहाल, Bharatpur में 121, चित्तौड़गढ़ में 142, Udaipur में 277, बांसवाड़ा में अड़सठ, झालावाड़ में सैंतालीस फिलहाल ये संख्या। Jhunjhunu की अगर बात करें तो सैंतालीस, Bhilwara में तैंतालीस, बीकानेर में 40 और साथ ही में ईरान से लौटे भारतीयों में भी ये संक्रमण मिले हैं। इकसठ कोरोना के पॉजिटिव मरीज मिले हैं। इटली से आए दो पर्यटक भी कोरोना के पॉजिटिव मिले थे। आपको बता दें कि बीएसएफ के तैंतालीस जवान भी कोरोना के पॉजिटिव पाए गए। Rajasthan में 2575 कोरोना पॉजिटिव ठीक भी हुए हैं, जो कि राहत की बात है। इनमें से 2346 लोगों को ठीक होने के बाद में डिस्चार्ज किया गया। इसी के साथ प्रदेश में कुल एक्टिव केसेस की संख्या फिलहाल एक हजार छह सौ सत्तानवे है। लगातार प्रदेश में कोरोना के संक्रमित मरीजों का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। अभी तक सुबह से छियासठ केसेस प्रदेश भर से सामने आए। राजधानी Jaipur में लगातार यहां पर स्थिति।